Welcome to sports Yaari और T20World Cup क्योंकि बस दरवाजे पर ही खड़ा है, इसलिए हम हर एक टीम पर फोकस रखेंगे और कुछ ऐसी टीम्स जो एक अनएक्सपेक्टेड से रिजल्ट सामने आ रहे हैं। और आज बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया की। पहला टी ट्वेंटी बांग्लादेश के अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया हार चुका है। बांग्लादेश ने अपनी क्रिकेट हिस्ट्री में पहली बार टी ट्वेंटी क्रिकेट में ऑस्ट्रेलिया को हराया है और आप पीछे तस्वीरें भी देख सकते हैं। तस्वीरें बहुत ज्यादा बड़ी हैं बांग्लादेश क्रिकेट के लिहाज से देखें, क्योंकि देखिए T20World Cup की अगर मैं बात करूं तो बांग्लादेश एक ऐसी टीम है जो पहले राउंड वन में क्वालिफाई कर कर सुपर ट्वेल्व में आगे आएगी। ऑस्ट्रेलिया पहले से ही वहां पर है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया का अगर आप हालिया फॉर्म देखेंगे तो पिछले सात जो मुकाबले हुए हैं छह में हार मिली है। वेस्टइंडीज में हम सबको पता है उनके किस तरीके के रिजल्ट्स रहे हैं। अब बांग्लादेश आए थे जहां पर उनसे उम्मीद थी कि भाई T20World Cup से पहले जो उनका असाइनमेंट है वो कुछ अच्छी पेस पकड़ेगा, कुछ खिलाड़ियों को आइडेंटिफाई करेंगे, लेकिन आज शेरे बांग्ला स्टेडियम में सिर्फ एक सौ बत्तीस रन का टारगेट उन्हें चेज करना था और टीम वो भी नहीं कर पाई। एक सौ आठ पर टीम ढेर हो गई। चेज करते हुए तेरह गेंदों पर ग्यारह रन बनाकर एक स्टेज पर तीन विकेट गिरी गई, गिर गई थी। और मिचेल मार्श जो कहीं ना कहीं थोड़ी सी एक उम्मीद की किरण दे रहे हैं ऑस्ट्रेलिया को, लेकिन उसके अलावा स्पेशली अगर आप बैटिंग लाइनअप की बात करें तो कुछ भी नजर नहीं आ रहा है। जी बिल्कुल, एक बात यह भी है कि ऑस्ट्रेलिया के कुछ प्रमुख खिलाड़ी जो है वो नहीं है। एरन फिंच कप्तान नहीं है, पैट कमिंस नहीं है, डेविड वार्नर नहीं है, स्टीव स्मिथ क्या T20World Cup में होंगे नहीं होंगे, इस पर सवाल अभी भी बने हुए हैं। लेकिन बांग्लादेश की आप बात करें अगर तो वहां पर भी तमीम इकबाल नहीं थे, मुशफिकुर रहीम नहीं थे, लिटन दास जिन्होंने हाल फिलहाल में अच्छा किया है वो भी मौजूद नहीं थे। उसके बावजूद उन्होंने जबरदस्त परफॉर्मेंस दी है। ऑस्ट्रेलिया पिछली चार अपनी T20 series भी हारी है। देखिए दो हज़ार बीस में पीछे जाएं तो टी ट्वेंटीज में ऑस्ट्रेलिया बड़ा जबरदस्त कर रहा था और बात चल रही थी कि भाई घर पर T20World Cup होना है, ऑस्ट्रेलिया हॉट फेवरेट रहेगा। लेकिन इस वक्त जो आप करंट फॉर्म उनका देख रहे हैं, चार सीरीज मैंने बताया कि लगातार हारे हैं, पिछले सात मुकाबलों में से छह मुकाबले उन्होंने गंवाए हैं। और अब T20World Cup अगर आप आगे देख रहे हो तो ऑस्ट्रेलिया के चांसेस उतने ज्यादा बेहतर आपको नजर नहीं आ रहे हैं। इस मुकाबले की अगर बात करें और इस मुकाबले के जो एक प्रमुख जो मैच विनर रहे नसुम अहमद, उन पर अगर आए तो उन्होंने चार ओवर्स में उन्नीस रन दिए और चार विकेट झटके और एक तरीके से मैच को पूरा पूरा खत्म कर दिया था जिस तरीके से उन्होंने विकेट्स निकाले। कुछ दिनों पहले आपको याद होगा मुशफिकुर रहीम फील्ड पर एक खिलाड़ी से उलझे थे, कैच को लेकर मिसअंडरस्टैंडिंग हुई थी और नसुम अहमद वही खिलाड़ी हैं। इससे पहले जो चार टी ट्वेंटी मुकाबले उन्होंने खेले थे सिर्फ दो विकेट थे जो उन्होंने अपने एक डेब्यू मुकाबले में न्यूजीलैंड के अगेंस्ट दिए थे। लेकिन उसके बाद जो आज परफॉर्मेंस आई है वो उनको और ज्यादा कॉन्फिडेंस देगी और T20World Cup में जाते हुए उनकी दावेदारी भी मजबूत करेगी। शाकिब ने भी गेंद और बल्ले से दोनों से, अ, इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन दी है। लेकिन अगर बात करें ऑस्ट्रेलिया की तो बहुत ही निराशाजनक परफॉर्मेंस है। जैसे मैंने आपको बताया कि अब वो तीनों फॉर्मेट में हार चुके हैं बांग्लादेश के अगेंस्ट। दो हज़ार पाँच में मोहम्मद अशरफुल की वो इनिंग सबको याद आती है जब ओडीआई में पहली बार बांग्लादेश ने ऑस्ट्रेलिया को हराया था। फिर दो हज़ार सत्रह में हमने देखा किस तरीके से टेस्ट मैच में बांग्लादेश ने ऑस्ट्रेलिया को घर पर हराया और फिर शेरा बांग्लादेश स्टेडियम में ये मुकाबला जहां पर बांग्लादेश ने एक बार फिर से बता दिया कि भाई उनको कमतर नहीं आंक सकते। स्लो जरूर था ट्रैक लेकिन इतना भी बुरा नहीं था कि ऑस्ट्रेलिया एक सौ बत्तीस रन भी नहीं बना पाए। तो ये था मुकाबला और अगला मुकाबला जो है कि चौबीस घंटे से कम का वक्त रहेगा ऑस्ट्रेलिया के पास।
और आप सबके पास भी मौका है कि आप माई इलेवन सर्कल पर अपनी टीम्स बनाएं, खिलाड़ी पिक करें। जैसे मैंने बताया कि परफॉर्मेंसेस कुछ किस तरीके से रहें, ट्रैक्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं तो स्लो ही रहेंगे। ऑस्ट्रेलिया से मिच मार्श के अलावा और कोई नाम नजर नहीं आ रहा है। गेंदबाजी में हेजलवुड जरूर लगातार अच्छा करें, लेकिन सवाल बड़े हैं T20World Cup को देखते हुए। वीडियो और इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और इसी तरीके से Sports Yaari के साथ बने रहें। तमाम अपडेट्स के साथ हम यूं ही आपके साथ जुड़े रहेंगे।